सच्चिदान अंदर उपाया विश्वत पत्या दिहे तवे तापत्रई विनाशाए श्री कृष्णाए वयम्न महाबुले श्री कृष्ण बगवाने की जै नमस्कार आफार सु स्वावत कमें मैं पंडेत निटिं शास्त्री आप सभी भगतों का आज के इस एपिसोड में बहुत-बहुत स्वावत करता हूँ उमीर है आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे और माता रानी की कृपा आपके उपर बने रहे मेरे प्यारे साथ्यों आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं कि साल 2021 में कामदा एकादशी कावरत कम और किस दिन है आज मैं आपको बताऊँगा कि कांगदा एकाजशी किस समय शुरूग होगी, कांगदा एकाजशी के समाप्त होने का क्या समय रहेगा, कांगदा एकाजशी का अवरत करने से क्या फर्प्राक्त होता है और कांगदा एकाजशी के दिन पूजा किस प्रकार से कर भी चाहिए ये सारी बाते आज की इस एपिसोड में मैं आपसे भी बखनों तो बताऊँगा तो मेरे प्यारे साथियों आपने आज का एपिसोड पूरा देखना है ताकि कोई भी मेंतोफुन जागकारी आपसे मिस न हो सके तो चलिए अब विश्ण भगवान को नमशकार करते हुए आज की एपिसोड की शुरुआत करते हैं ओम विश्णवे नमहा मेरे प्यारे साथियों आज हम बात कर रही हैं कामदा एकाद्शी वृत के बारे में प्यासाथियों जूतो एकाद्शी तिथी कोई भी हो जो भी मनुश्या सच्चे मन से एकाद्शी का वृत करता है उसकी सभी मनुकामनाई पूरण होती है हिंदू धर्म में अगर किसी वृत का सबसे जादा महत्व है तो वह एकाद्शी का वृत है अगर आप सच्चे मन से एकाद्शी का वरत करते हैं तो संसार में आपको किसी भी तरह का कोई दुख नहीं हो सकता लेकिन आज हम बात कर रहे हैं कामदा एकाद्शी वरत के बारे में तो मिरे प्यारे साथियों कामदा एकाद्शी का वरत चैत्र के महीने में शुकल पख्ष की जो एकाजशी तिछी होती है उसको कामदा एकाजशी का व्रत आता है जो भी विनुश्य सच्चे मन से कामदा एकाजशी का व्रत करता है उसकी सभी मुखकावनाएं तुरंत प्रुभाव से पूर्ण होती है प्यारी साथियो अब मैं आपको उताता हूँ कि साल 2021 में कामदा एक आद्जी कावरत कब है स्पाइड में स्क्रीन फर मैं डिटेल शियर कर रहा हूँ यहां से अच्छी तरह से आप डिटेल नोट कर सकते है साल 2021 में कांगदा एकादशी का वरत 23 अपरेल के दिन रखा जाएगा डिटेल मैंने शेयर कर दी है, यहां से आप डिटेल नोट कर सकते हैं साल 2021 में कांगदा एकादशी का वरत 23 अपरेल के दिन किया जाएगा अब मैं बताता हूँ एकाजशी के प्रारंब होने का समय तो शमय होगा 22 अप्रेल को रातरी 11 बच करके 37 मिनट पर एकाजशी के प्रारंब होने का समय रहेगा एकाजशी के समाथ होने का समय होगा 23 अप्रेल को 9 बच करके 50 मिनट पर रातरी पर ये डिटेल भी मैंने स्क्रीन पर शेयर कर दी है यहां से आप अच्छी तरह से डिटेल नोट कर सकते हैं प्रिय साथियों एकाजशी के दिन सुभर जल्दी उटकर सनार करें शुद वस्तधारन करने के बाद इस दिन विशेश रूप से विश्णु भगवाद की पूजा करनी चाहिए चौनकि एकाजशी का दिन भगवाद विश्णु को बेहत प्रिय होता है अगर आप अपनी बनोकामनाओं की पूर्ती चाहते हैं तो एकाजशी के दिन विशेश रूप से आपको विश्णु भगवाद की पूजा करनी चाहिए मैं उमीद करता हूँ आज के इस एपिसोड में दी गई जानकारी आपको बेहत पसंद आईगी अगर एपिसोड से जुड़ा हुआ कोई भी प्रेशन है तो कमेंट बोक्स की माधियम से पूज सकते हैं अगर एपिसोड अच्छा लगा है तो लाइप और शेर जरूर करना है आज के लिए बस इतना ही मैं पंडिक नीदी शास्त्री अगले एपिसोड में मुलाकात पर हुआ किसी नए विशी के साथ तब तक के लिए ओम विश्णमेरभा जय माता की